दो लड़कियों के चक्कर में तो हमेशा इंसान पिसता ही है। <laughs> मज़ा आता है बीइंग एन एक्टर इतने लोगों का जोश है उडारियाँ को लेकर, जितने लोग देख रहे हैं उन लोगों का जो जोश है उसको देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है उडारियाँ ज्वाइन करके, ड्रीमी आता ज्वाइन करके। सपनों की नगरी के लिए, अपने सपनों के लिए, अपने सपनों के शहर को छोड़कर मैं चंडीगढ़ में पहुँचा हूँ। Hi, I am Hitesh Bhardwaj and you are watching me on TellyBolly.
So hi guys, once again welcome to TellyBolly. और आज हमारे साथ है very talented and very very energetic actor Hitesh Bhardwaj. तो हितेश, फर्स्टली तो welcome to TellyBolly.
Thank you so much.
सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि अभी तक आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा उड़ारिया में, कितना मज़ा आ रहा है, कितना अपने कैरेक्टर को आप एंजॉय कर रहे हैं?
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है उडारियाँ ज्वाइन करके, ड्रीमी आता ज्वाइन करके एंड रवि सरगुन के साथ काम करके। जितने क्रिएटिव लोग हैं, जितना मज़ेदार इन्वायरमेंट है, वो करके मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। एंड एनर्जी जो आपने बोला कि मैं बहुत थोड़ा एनर्जेटिक हूँ, तो वहाँ पर uh, जाकर और भी एनर्जी थोड़ी हाई हो गई है, क्योंकि जितने लोगों का जोश है उडारियाँ को लेकर, जितने लोग देख रहे हैं उन लोगों का जो जोश है उसको देखकर थोड़ी एनर्जी का लेवल अप हो गया।
ओके। और हितेश, अगर if I am not wrong तो मैंने कहीं आर्टिकल में पढ़ा था कि पहले फ़तेह के रोल के लिए आपको अप्रोच किया गया था, क्या ये सच है?
अब जब भी कोई कैरेक्टर आता है, सो एकम के रोल के लिए भी बहुत सारे लोगों से बात की होगी या बहुत सारे लोगों को अप्रोच किया होगा। हाँ, जब फ़तेह की कास्टिंग चल रही थी तो मेरे पास मुझे अब आया था फ़ोन कि मुझे इस तरह का कोई कैरेक्टर है जो प्ले करना है, चंडीगढ़ में शूट हो रहा है, and somehow it didn't work out. But हाँ, ये कि बहुत जब आप कोई एक रोल आता है, जब भी कोई एक मेकर्स को शो बना रहे होते हैं तो बहुत सारे एक्टर्स को देखते हैं, तो यस,
हाँ, ओके। अगर ऑन स्क्रीन की बात करें तो आप तीनों में सबसे मतलब मस्ती वाले आप ही नज़र आ रहे हैं अब तक तो, बट ऐसे ऑफ स्क्रीन में कौन है आप तीनों में जो सबसे सेट पे ज़्यादा मस्ती करता हो? <laughs> ऑफ स्क्रीन में।
वो तो मैं ही हूँ। ऑफ स्क्रीन भी मैं सबसे ज़्यादा मस्ती मैं ही करता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि काम को जब आप एक खेल बना लेते हैं, जब आपको लगता है कि जब आपको उसमें मज़ा आने लगता है, और मैं शायद इसीलिए भी एक्टर हूँ कि मुझे बड़ा मज़ा आता है बीइंग एन एक्टर, तो वो जब आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाती हैं चीज़ें, तो आप फिर आप सब कुछ आपके लिए आसान हो जाता है, काम करना भी आसान हो जाता है और ज़िंदगी जीना भी आसान हो जाता है।
ओके, जैसा कि आपका शूट तो चंडीगढ़ में चल रहा है, तो जब आप वहाँ पे होते हैं तो अपनी सपनों की नगरी मुंबई को कितना मिस करते हैं?
सपनों की नगरी के लिए, अपने सपनों के लिए, अपने सपनों के शहर को छोड़कर मैं चंडीगढ़ में पहुँचा हूँ, तो मिस तो बहुत करता हूँ, बहुत ज़्यादा याद आती है। कई बार लगता है कि काश कि सब कुछ एकदम सही है, कितनी बढ़िया टीम है, कितने अच्छे लोग हैं, कितनी अच्छी स्क्रिप्ट है, परफॉर्मेंस कितनी अच्छे से ये लोग निकलवाते हैं, ये सब कुछ काश बॉम्बे में होता। फिर लगता है कि ये, ये बॉम्बे में होता तो पंजाब के खेत नहीं होते, ये बॉम्बे में होता तो जो हम रोड पे निकल जाते हैं चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के आसपास शूट करने के लिए, वो नहीं होती। तो कितनी चीज़ों को बॉम्बे लेकर आ पाओगे? तो ये मेकर्स के लिए सबसे बड़ा टास्क है, क्योंकि वहाँ शूट करना आसान नहीं है, वहाँ शूट करना ज़्यादा डिफ़िकल्ट है बॉम्बे से, लेकिन स्टिल वो लोग कर रहे हैं, वो अच्छा काम कर रहे हैं और हम लोगों से अच्छा काम निकलवा पा रहे हैं, ये बड़ी बात है।
ओके, और जैसे लीप के पहले हमने देखा था कि फ़तेह जो है वो दो लड़कियों के चक्कर में काफ़ी पिसे थे, तो फैंस जानना चाहते हैं कि क्या एकम भी पिसने वाले हैं?
देखिए, दो लड़कियों के चक्कर में तो हमेशा इंसान पिसता ही है। <laughs> तो तो आप अब पिसने वाले हैं कि क्या होने वाला है ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि ऑडियंस को मज़ा बहुत आने वाला है, क्योंकि जिस तरह की आप उम्मीद रखते हैं उडारियाँ से, क्योंकि ऑडियंस की बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है। मुझे मुझे आज भी याद है कि जब मेरी फ़र्स्ट मीटिंग थी तो मुझे बोला गया था कि बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो मैंने कहा वही मैं चाहता हूँ लाइफ में कि ऐसा कुछ हो कि मैं बहुत ज़्यादा <laughs> मेहनत करूँ। तो उम्मीदें जो आपकी हैं अगर उनको हम पूरा कर पाएँ, वही हमारे लिए बड़ी बात है।
ओके, लास्टली जाते जाते आपके फैंस के लिए कोई message?
I would love to say कि जो आप देख रहे हैं उडारियाँ और जितना प्यार आप उडारियाँ के उडारियाँ के लोगों को दे रहे हैं, हमारी पूरी टीम को दे रहे हैं, I am really thankful to I मतलब ये एक तरह का ग्रैटिट्यूड है कि इससे ज़्यादा अच्छा कुछ हो नहीं सकता कि आपके पास इतनी लॉयल ऑडियंस है जो आपको इतना प्यार देती है। मैं एक इंसिडेंट ज़रूर शेयर करूँगा जाते जाते कि चंडीगढ़ में जा रहा था और एक टेंपो में कई सारे लोग बैठे हुए थे और अचानक से उन्होंने मुझे देखा और सारे लोग एकदम चिल्लाने लग गए, उडारियाँ उडारियाँ ऐसे चिल्लाने लग गए एंड एकम एकम चिल्लाने लग गए। तो उस मोमेंट पे रियलाइज़ हुआ कि कितना प्यार करते हैं, मतलब क्या शो का एक ग्रिप है, क्या शो ने, इस शो ने कितना कुछ दे दिया इतने कम दिनों में। So I am I am really thankful to everybody.